सब्सक्राइब नाओ और प्रेस्ट बेल आइकोन और नेवर मिस अन अपडेट फ्रॉम ओप्स टिवी सथी जियकाल जी मैं दिल जी दुसांज मैं आप लोगों के साथ एक बात शेयर करना चाहता हूँ जिसके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ हम सब जानते हैं कि 2020 हम सब के लिए बहुत बड़े बड़े चैलेंजिस लेके आया जिन चीजों के लिए हम रैडी नहीं थे जिन चीजों के लिए हमने कभी सोचा रही था कि हमारी लाइफ में कुछ ऐसा हो जाएगा वो सब हमने फेस किया चोटे से लेके बड़ा कारोबार सब प्रभावत हुए इससे जो जो भी हमने प्लैनिंग्स बना रखी थी वैसे नहीं हो सका ये हम सब को पता है बहुत सारी हैपन्स हुई बहुत सारी बाते हैं जो हमारे देश में हुई बहुत सारा आपने नियूज में देखा, बहुत सारा पड़ा, मैं उन सब के बारे में जिकर नहीं करूँगा, कोई भी नेगटिव बात के लिए, मैं ये वीडियो नहीं बना रहा हूँ बहुत सारी पॉजिटिव बातें भी इस लॉगडाउन में मैंने सुनी पड़ी और देखी भी, एक बड़ी कमाल की उधारन है, अगर आपने कहीं पड़ी हो तो आप जाके चेक कर सकते हैं, महराश्ट्र के पास एक गाउं है, जहां पानी की नल की सेवा बंद हो गई ती जि पानी की प्रावलम थी, वो सॉल्फ की, यह तो बहुत बड़ी बात है, आप अपने अपने अलावा बाकी लोगों के लिए भी आपने कुछ कर दिखाया, ऐसी बहुत सारी और नियूस होंगी, जो शायद हम तक पहुंची नहीं, जो आप लोगों को पता होंगी, जो मुझ बात करना चाता हूँ, मैं भी मुंबई में था और जो दिदी हमारे खाना बनाने आती थी, वो भी लॉकडाउन की वज़े से आने ही पा रही थी, तो मैंने यूट्यूब से खाना बनाना सीखा, मुझे पता बहुत सारे लोग कहेंगे कि आप लोग खाने की बात कर रहे हो आप अफोर्ड कर सकते थे, बहुत सारे लोग ऐसे जिनको खाना नहीं मिला, जो खाने की वज़े से जिनको कितनी प्राउब्म पेज करनी पड़ी, मुझे पता है, मैं एक साधारन परिवार से हूँ, जहां मेरे फादर पांच हजार रपे सरकारी जॉब करते थे, और मेरी मॉम कैसे पांच हजार में घर चलाते थे, मुझे नहीं पता, आज अगर मैं शायद ऐसा नहीं कर पाऊंगा, प्लस वन में था जब मैं प्लस टू एंटर नहीं हो सका, क्योंकि जो एक फीज थी स्कूल की तरफ से, मैं दे नहीं पाया था, घर से मैंने मागी भी नहीं क्यो कोई बिमार ना हो जाए, क्योंकि पैसे जो महीने के वो खतम हो जाते थे, तो ऐसी बात नहीं है कि मुझे प्रॉब्लम्स का नहीं पाता है, लेकिन मैं कोई भी नेगटिव बात के लिए ये वीडियो बनाई है, कि बहुत सारी पॉस्टिव बाते पे होगी है, मैंने, मैं ज़रूर मेरे साथ शेयर करना, मैंने खाना बनाना सिखा, मैं गायक हूँ, मेरी जो जर्नी है वो एजन सिंगर स्टार्ट हुई, लेकिन अभी फिल्मों में मैं चलो काम करता हूँ, तो बहुत सारी फिल्मों की शूटिंग के वज़े से मैं एल्बम पे और अपने गाने प अपने एक स्टाफ की उन्होंने जो सेलरी है वो पूरी की पूरी दी, या आपने कोई भी बड़ा काम किया, उन सब के लिए बहुत बहुत सब का धन्यवाद, ये वीडियो परसनल है, कि मैंने ये दो काम इस लॉगडाउन में किये, चाहे जैसी भी सरकमस्तार्स थे, लेक के दिमाग में बहुत सारी बाते आई होंगी, बहुत सारी ऐसी ख्याल आए होंगे, जो कई बार आम किसी को नहीं बताते, अंदर ही अंदर कोई ऐसी चीज़ें चलने लगती हैं, जिससे कई बार बंदा डिप्रेस हो जाता है, तो ये मेरी वीडियो सिर्फ इसलिए है, कि आप पॉजिटिव बात अपनी शेयर करें, हम सब के साथ, कि हम सब को पॉजिटिविटी मिल सके, हम सब को उसके साथ, क्योंकि अब ये करोना जैसे पता नहीं, ये जा रहा है, आ रहा है, ये है क्या, ये बड़ी बाते हैं हमारी समय से बाहर है, तो लेकिन इसका जो असर ह होने वाला है उस चीज़ को कैसे कम कर सके हम कैसे पॉजिटिव होके आगे बढ़ सके यह सिर्फ उसके लिए वीडियो है अगर मैं गलत बोल गया हूं कुछ गलत किसी के लिए कह गया हूं अगर किसी के दिल को ठेस पहुंची हो मेरे किसी शब्दों की वज़े से तो मैं अभ मिस अपडेट फ्यूप्स टीव